Hello everyone, welcome and welcome back to my channel. आज मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए चेक करना चाहूँगी कि फाइनेंशियली कब आप लोग अबंडेंट होंगे, फाइनेंशियल लाइफ में कब तक आपकी बिग ब्लेसिंग्स आएगी, आपकी विश फुलफिलमेंट होगी। ओके, तो यहाँ पर आज मैं पिक अ कार्ड रीडिंग करने वाली हूँ और शॉर्ट रीडिंग ही ये होने वाली है। आपको इंट्यूटिवली कोई एक पाइल को पिक करनी है, आपको इंट्यूटिवली कोई एक डेक को यूज़ करनी है। यहाँ पर मैं ये कह सकती हूँ, ये है डेक नंबर वन, ये है डेक नंबर टू। आप आइज़ क्लोज करते हुए अपने क्वेश्चन को रिपीट करते हुए किसी एक डेक को पिक कीजिए और मिलते हैं Pile 1 में। हेलो Pile 1, चलिए चेक करते हैं आपके फाइनेंशियल लाइफ में कब ब्लेसिंग्स आएगी, कब आप अबंडेंट होंगे। ओके, तो यहाँ पर आपकी तो एम्बिशंस बहुत हाई है, आप एक हायर गोल सेट किए हो अपनी फाइनेंशियल लाइफ को लेकर और आप उस पर वर्क भी कर रहे हो। ऐसा नहीं है कि आप बस सोच रहे हो, आप उस पर वर्क भी कर रहे हो, बहुत ज़्यादा पैशनेट हो और बहुत बिग आपकी ड्रीम है। ओके, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ लग रहा है कि आपकी डेस्टिनी में स्ट्रगल बहुत ज़्यादा लिखे है, आपकी फाइनेंशियल लाइफ में आप बहुत स्ट्रगल करते हो, आ, जितना आप हो सकता है एफर्ट देते हो उतना आपको नहीं मिलता है। ओके, और यहाँ पर सपोर्ट तो आपके साथ है, दूसरों का सपोर्ट आपके साथ है, लेकिन आप सेटिस्फाइड नहीं हो अपनी लाइफ में, फाइनेंशियल लाइफ में बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हो और राइट नाउ आप बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हो। ओके, आपकी डेस्टिनी में कभी भी वो स्टेबिलिटी आपको नहीं दिखाई है, एक स्टेबल सोर्स ऑफ इनकम या फिर एक स्टेबल अर्निंग आपने कभी भी नहीं देखी है और कुछ ना कुछ लॉसेस आप फेस करते हो, यहाँ पर ऐसी शो हो रहे हैं। आपको एक होप दिखती है कि अभी शायद सब कुछ ठीक हो जाएगी और उसके बाद फिर से एक स्ट्रगल, फिर से एक लॉस ऐसा आप फेस करते हो, एक साइकिल में, एक लूप में ये होता चलता है। ओके, तो ये सिचुएशन कब ख़त्म होगी, कब तक आप अपने लाइफ में स्टेबिलिटी गेट करेंगे फाइनेंशियली? यहाँ पर आने वाले समर तक, ये जब भी आप वीडियो को देख रहे होंगे उसके बाद की जो समर होगी या जो जून मंथ, अप्रैल से जो जून मंथ की टाइम होगी, उसके बीच में आपके लाइफ में बैलेंस्ड सिचुएशन होगी। देखिए, मैं यहाँ पर आपको ये नहीं कह सकती हूँ कि आपकी लाइफ में ये स्ट्रगल कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगी, आप बहुत वेल्थी बन जाएंगे, लेकिन इतना आप कैपेबल हो जाएंगे कि जितना आप दूसरों के लिए करो, करोगे उतना आप गेट भी करोगे। यहाँ पर आपके लिए गाइडेंस बहुत स्ट्रांगली निकल कर आए हैं। आप ना जितना दूसरों को सर्व करेंगे, जितना आप दूसरों के लिए करेंगे, उतना आप ग्रो भी करेंगे अपनी फाइनेंशियल लाइफ में। यहाँ पर आपके लिए दूसरों को सर्व करना, दूसरों को सपोर्ट करना, जितना आपके पास है उतना दूसरों के साथ बैलेंस करना, ओके, डोनेट करना, हेल्प करना दूसरों की आपके लिए बहुत फ्रूटफुल होगी। तो अगर आप इसको एज अ गाइडेंस लेते हो तो आने वाले अप्रैल से जून मंथ के बीच में, आने वाले समर के टाइम में आपके लाइफ में फाइनेंशियली बहुत हद तक ग्रो कर जाएंगे, आपकी विश बहुत हद तक फुलफिल हो जाएगी। ओके, तो यही है Pile 1 आप लोगों के लिए रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। हेलो Pile 2, अगर आप लोगों ने किया है पाइल नंबर 2, चलिए चेक करते हैं आपकी फाइनेंशियल लाइफ में कब अबंडेंस आएगी। ओके, वाह, आप लोग बहुत फैमिली ओरिएंटेड पर्सन हो, बहुत आप लोग गिविंग हो, लविंग हो, यहाँ पर ये शो हो रहे हैं। और आप लोगों की ना ऐसी कोई चाहत नहीं है कि मुझे फाइनेंशियली ये चाहिए, मुझे आ, ऐसा घर, मुझे ऐसा आ, गाड़ी, ये सब आपको नहीं चाहिए। बस आपको जो आपके लव्ड वंस है आप उनको सर्व करना चाहते हो, उनको खुश करना चाहते हो, उनको हर एक हैप्पीनेस, हर एक लाइबिलिटीज़ आप देना चाहते हो, इसलिए आप फाइनेंशियली अबंडेंट होना चाहते हो। आप अपने जो लव्ड वंस है उनके लिए बहुत कुछ करना चाहते हो और आपकी ये विश है कि आपके जो भी लव्ड वंस है वो कभी भी स्ट्रगल ना करे, आपकी फैमिली वाले कभी स्ट्रगल ना करे, आपके दोस्त लोग जो है वो कभी स्ट्रगल ना करे, आप उनके लिए हमेशा रह पाओ। ओके, आपकी कुछ ड्रीम्स ऐसी है कि आपको फैमिली वालों के लिए घर लेना है, आपको उनकी हर एक डिमांड कंप्लीट करनी है, तो इसीलिए आप अबंडेंस चाहते हो। ओके, ये बहुत एक अच्छी अप्रोच भी है। और आप ना जो आपके पास है आप उससे दूसरों के लिए कुछ ना कुछ करते जाते हो। ओके, मतलब आप लोग ना जिन लोगों ने भी Pile 2 चूज़ किया है, आप जितना अर्न करते हो उन सबको आप अपने लव्ड वंस के लिए उसको कम्प्लीटली इन्वेस्ट भी कर देते हो। ओके, ऐसी आपकी एनर्जी हो सकती है। और आपके डेस्टिनी में यहाँ पर बहुत बड़ी ब्लेसिंग्स लिखी हुई है। आप फैमिली के साथ बहुत एक लग्जरियस लाइफ लीड करेंगे, आप फाइनेंशियली अबंडेंट भी होंगे। और यहाँ पर जो शो हो रहे हैं कि आपकी ड्रीम्स कंप्लीट होगी, आपकी फाइनेंशियल लाइफ के जो गोल्स हैं ना वो ज़रूर कंप्लीट होगी, क्योंकि ये ना आपने किसी के साथ कनेक्ट किया है, आप दूसरों के लिए सोचते ज़्यादा हो। और यहाँ पर जैसी लाइफ आप लीड करना चाहते हो, पीसफुल, एक हैप्पी फैमिली, अबंडेंट लाइफ, वो आप ज़रूर लीड कर पाएंगे। आपकी फैमिली भी आपसे बहुत खुश होगी। और अगर अभी राइट टाइम पर आप थोड़ा स्ट्रगल फेस कर रहे हो तो यहाँ पर आ, थोड़ा आपको अपनी एक्सपेंसेस को कंट्रोल करने की ज़रूरत है। आपको थोड़ा सोच समझ कर डिसीजंस लेना है, फाइनेंशियल डिसीजंस। बहुत ज़्यादा आपको इस टाइम पर एक्सपेंस नहीं कर देना है, थोड़ा अपने आप को लिमिट में लेकर आइए ताकि फ्यूचर में आप जो चाह रहे हो वो हो सके। यहाँ पर हो सकता है आप वेस्ट भी बहुत ज़्यादा कर देते हो, तो इस एनर्जी से आपको बाहर लेकर आ पाए डिवाइन, इसलिए आपको करंटली स्ट्रगल दिए जा रहे हैं, तो इसमें थोड़ा बैलेंस कीजिए। यहाँ पर जब आप मनी को प्रॉपरली इन्वेस्ट करना सीख जाएंगे, थोड़ा आप सोच समझ कर डिसीजंस लेंगे, तब आपकी स्ट्रगल भी ख़त्म हो जाएंगे। बहुत इमोशनली नहीं सोचते हुए आपको डिसीजंस लेना है और बहुत फास्ट भी क्विक भी आपको डिसीजंस नहीं लेना है, ओके। और यहाँ पर टाइम की अगर मैं बात करूँ, आने वाले एट वीक से एट मंथ के बीच में आपकी स्ट्रगल कम्प्लीटली ख़त्म हो जाएगी। आपकी एनर्जी में जब आप चेंजेस लेकर आएंगे, आप खुद भी बाहर भी देख पाएंगे कि आप जो चाह रहे हो वो आप फुलफिल कर पा रहे हो, ओके। तो यही है Pile 2 आप लोगों के लिए रीडिंग। अगर रेजोनेट हुई है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.